जय श्री हरि विष्णु, जय भोलेनाथ दोस्तों, welcome to my YouTube channel. जैसा कि आप लोग जानते हैं कि कल देवशयनी एकादशी मनाया जाएगा। देवशयनी एकादशी आज रात के आठ बज के अड़तीस मिनट से शुरू होता है और कल रात, कल सुबह में नौ बज के सोलह मिनट तक रहेगा। देवशयनी एकादशी का शुभ मुहूर्त और क्या टाइमिंग है वो मैं आपको इस डिस्क्रिप्शन में डाल देता हूँ। एक छोटा सा वीडियो बना रहा हूँ जस्ट, क्योंकि आप जानते हैं देवशयनी एकादशी एकादशी का जो पूजा है, जो व्रत है, भगवान श्री हरि विष्णु को समर्पित है। भगवान श्री हरि विष्णु और माता लक्ष्मी की पूजा की जाती है। माता लक्ष्मी जो है आपके घर में खुशी, आपके घर में पैसे की कमी को दूर करती हैं माता लक्ष्मी। भगवान विष्णु जो है सृष्टि के पालन करता है, पालनहार हैं। और देवशयनी एकादशी से भगवान विष्णु जो है चार मास के लिए, चार महीने के लिए योग निद्रा में चले जाते हैं। और इस योग निद्रा में ही जाने के बाद जो सृष्टि के पालन का जो कार्यभार है वो भगवान श्री हरि, भगवान श्री भोलेनाथ महादेव, सावन सावन का शुरुआत होता है देवशयनी एकादशी के बाद। और भगवान भोलेनाथ के कंधे पे सृष्टि के पालन का भी जिम्मेवारी आ जाती है। क्योंकि हम जानते हैं कि भगवान भोलेनाथ ऐसे प्रभु हैं, ऐसे महादेव हैं, ऐसे भगवान हैं जो थोड़ा सा प्रयत्न करके उनको आप खुश कर सकते हैं, उनको है उनकी दर्शन आप कर सकते हैं, उनको प्राप्त कर सकते हैं। तो आइए देवशयनी एकादशी में जो है भगवान श्री हरि विष्णु और लक्ष्मी की पूजा होती है। और इसमें आप जो है, अगर आपको पैसे की कमी है या आपके घर में धन धान्य और सुख की कमी है, खुशी की कमी है, तो इस दिन का आप व्रत रखिए। भगवान श्री हरि विष्णु को पीले फूल के माला का अर्पण कीजिए, केला का प्रसाद चढ़ाइए और माँ लक्ष्मी को भी पुष्प चढ़ाइए, लाल कलर का फूल चढ़ाइए, जिससे माँ लक्ष्मी जो है जल्दी प्रसन्न हो जाती हैं। और इस दिन अगर आप चाहें तो भगवान श्री हरि विष्णु का मंत्र है ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय।
इस महामंत्र से 108 बार का आप जाप कर सकते हैं। उसके बाद माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए लक्ष्मी नारायण का मंत्र है, ओम श्री लक्ष्मी नारायणाय, ओम श्री लक्ष्मी नारायणाय, ओम श्री लक्ष्मी नारायणाय, ओम श्री लक्ष्मी नारायणाय। इस मंत्र का भी 108 बार का आप जाप करें, कम से कम एक माला कीजिए जिसमें 108 ये हो, रुद्राक्ष हो, तो 108 बार आप जाप करें, माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु की आप पे कृपा बनी रहेगी। तो जय श्री कृष्ण, जय श्री हरि विष्णु। और आप ऐसे ही हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस व्यू कीजिए, लाइक कीजिए। भगवान श्री हरि विष्णु के चरणों में प्रणाम कीजिए। जय श्री हरि विष्णु। ओम उग्रम विग्रम महाविष्णु ज्वलंतम सर्वतोमुखम नृसिंहं भीषं भद्रं मृत्यु मृत्यु नमाम्यहम्। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम श्री लक्ष्मी नारायणाय। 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 ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। साल में 24 ekadshi होती है, कृष्ण पक्ष और शुक्ल पक्ष। ये महीना जुलाई जो है, इस महीने में तीन ekadshi है, दो कृष्ण पक्ष और एक शुक्ल पक्ष की ekadshi जो है देवशयनी एकादशी, जो कि कल मनाई जा रही है। और हम अपने पति परिवार, पति पत्नी दोनों हम लोग ekadshi का व्रत करते हैं। शुक्ल पक्ष की ekadshi तो हम करते ही हैं, कृष्ण पक्ष के बहुत कम, मतलब जो अच्छे से अच्छी ekadshi होती है उनको हम करने का कोशिश करते हैं, क्योंकि हम लोग वर्किंग हैं, मैं वर्किंग हूँ तो थोड़ा दिक्कत होता है आने जाने में, इसलिए मैं ज़्यादा से ज़्यादा शुक्ल पक्ष की ekadshi जरूर करता हूँ। तो चलिए आपको और थोड़ा इस इस ekadshi के बारे में बताते हैं। इस ekadshi को, देवशयनी एकादशी को तुलसी ekadshi के नाम से भी जाना जाता है।
देवशयनी एकादशी का दूसरा नाम है तुलसी एकादशी। इस एकादशी में भगवान विष्णु को आप तुलसी का पत्ता अर्पण करते हैं तो उसका ज़्यादा महात्मा बताया गया है। इस एकादशी में भगवान विष्णु के जो भोग लगा रहे हैं उसमें तुलसी का भोग जरूर लगाएं। देवशयनी एकादशी में भगवान विष्णु जो है चार महीने के लिए योग निद्रा में चले जाते हैं, जिसके कारण हिंदू धर्म में जितना भी शुभ और मांगलिक कार्य हैं उस पर रोक लग जाती है। शुभ और मांगलिक कार्य चार महीने के बाद जब देव उठनी एकादशी होता है उस दिन भगवान योग निद्रा से बाहर आते हैं और उस दिन से हमारे हिंदू धर्म में पूजा पाठ, शादी ब्याह के कार्यक्रम आप स्टार्ट हो जाता है। तो देवशयनी एकादशी का भी एक ये भी कारण है। तो चलिए दोस्तों, भगवान श्री हरि विष्णु के चरणों में प्रणाम कीजिए, देवशयनी एक, देवशयनी एकादशी का व्रत कीजिए। आप सबको हमारी तरफ से देवशयनी एकादशी की हार्दिक हार्दिक बधाई। जय श्री हरि विष्णु।